ये कहानी रोहित की है, जिसकी दो दो पत्नियां होती हैं, गरिमा और रिया। दोनों की आपस में बिल्कुल नहीं बनती।
अरे बहू कहाँ चली गई? घर में दो दो बहुओं के होते हुए भी मुझे खुद काम करना पड़ रहा है। हे भगवान, मेरे बेटे के रंगीन मिजाज ने तो मुझे ले डूबा।
हाँ माँ जी, आपने बुलाया? अरे माँ जी, ये सब आप क्यों कर रही है? रिया कहाँ है? माँ जी, ये थोड़ी ना होता है कि हर बात पर आप मुझे ही बुलाती रहोगी।
अरे वो भी तेरी तरह काम का बहाना मार के कहीं बाहर घूमने चली गई। वैसे तुम लोगों को ये नहीं लगता कि एक ही सास है तो जरा ख्याल रखे।
<laughs> माँ जी, सबकी एक ही सास होती है, <laughs> इसमें कौन सी बड़ी बात है। वैसे माँ जी, मैं बाहर घूमने थोड़ी ना गई हुई थी, मैं तो सामान लेने दुकान पर गई थी।
हाँ, सास तो एक ही होती है, लेकिन बहू कौन सा दस होती है, वो भी तो एक ही होती है ना। तो मेरी किस्मत में दो क्यों है? और कौन सा सामान मुझे तो नहीं दिख रहा।
माँ जी, आप भी ना सुबह सुबह ये कौन सी बात लेकर बैठ गई, छोड़िए ना ये सब। अच्छा माँ जी, मैं सोच रही थी कि कल इनके साथ जाकर अपनी माँ के घर होकर आती हूँ। माँ की तबीयत थोड़ी ख़राब है।
अभी तक तेरी माँ की तबीयत ठीक नहीं हुई? हे भगवान, ये माओ ने अलग परेशान कर रखा है। अरे ऐसे घर में बेटी ब्याहने की क्या जरूरत थी जब पता था कि पहले से शादीशुदा है।
क्या है माँ जी, राइट टू चॉइस नाम की भी कोई चीज़ होती है। <laughs> और हाँ माँ जी, वो मेरी माँ की तबीयत थोड़ी ठीक हो गई थी, लेकिन आजकल फिर से बिगड़ गई है। अगर कल एक बार मिलकर आ जाऊँ तो तसल्ली मिल जाए, और ये भी साथ चले तो <laughs> माँ को अच्छा लगेगा ना।
अरे तुझे जो करना है वो कर, उसे जहाँ ले जाना है ले जा, बस मेरे लिए एक कप चाय बना दे। अब इसे पता चलेगा कि तू उसे सारा दिन के लिए ले जा रही है तो वो अलग नाटक काटेगी।
अरे काटे ना माँ जी, मैं नहीं जानती कुछ। बाकी ठीक है, चाय अभी बना कर लाती हूँ। शाम को पति काम से लौटता है।
हे भगवान, आज किस नाटक के लिए तैयार रहना है बता दो। वैसे दो दो शादी करके मैंने बड़ी गलती कर ली है।
अरे आप आ गए, कैसा रहा आज आपका ऑफिस का दिन?
<laughs> बहुत अच्छा, तुम सुनाओ। वैसे शांति बड़ी है आज, लगता है ऊपर वाले ने सुन ली।
अच्छा आप ऐसा कीजिए, हाथ मुंह धो लीजिए, मैं आपके लिए खाना लगाती हूँ। फिर याद है ना, आज रात हमें बात करनी है कि कैसे मेरा बिजनेस शुरू करना है। हाँ <laughs> आपने वादा किया था आज का, भूले तो नहीं ना?
अरे <laughs> अरे नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, ये भी कोई भूलने की बात है। अरे मेरी रानी हो तुम तो। <laughs>
पति खाना खाकर सोने ही जा रहा था, इतने में रिया आ जाती है। अरे तुम वहां कहाँ जा रहे हो सोने के लिए? तुमको आज मेरे कमरे में सोना है, चलो चुपचाप। न जाने डायन कौन सा काला जादू कर देती है तुम्हारे ऊपर, जो तुम रोज गधे की तरह उसके कमरे में घुसे चले जाती हो।
तुम्हारे कमरे में क्यों? वैसे भी ना आज रात कुछ खास डिस्कशन है, ना हो तो तुम भी अपना बिस्तर यहीं लगा लो, क्यों जी? <laughs>
कल आपने ही मुझे बोला था ना कि आज मेरे कमरे में इनको आराम करने दो, कल तुम्हारे कमरे में कर लेंगे, याद है ना? इसीलिए। रिया पति को अपने कमरे में ले जाती है, जिसे देखकर गरिमा को गुस्सा आता है। आज तुझे जितना चिढ़ाना है चिढ़ा ले, कल देखना, कल का पूरा दिन मेरा पति मेरे साथ ही रहेगा। तुझको तो उनकी शक्ल तक देखने का मौका नहीं दूंगी। अगले दिन पति और गरिमा मायके जाने ही वाले होते हैं कि रिया का तमाशा शुरू हो जाता है। माँ जी, दीदी अकेले भी तो जा सकती है ना, रोहित को इनके साथ जाने की क्या जरूरत है? वैसे भी एक संडे होता है, उसमें भी ये दीदी के साथ निकल जाते हैं। <laughs> मुझे कितना बुरा लगता है, कोई बात भी नहीं कर सकती। अरे क्यों नहीं कर सकती? और मेरी माँ बीमार है, उनको अपने दामाद को मिलने का बड़ा मन है, और कौन सा हर संडे मैं ले जाती हूँ? पिछले संडे तो तेरे साथ थे। अरे बोलिए ना, बोलती क्यों नहीं? अ, अ, हाँ अ, सही सही, क्या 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 बोलना है? अरे बस कीजिए आप, मैं जानती हूँ माँ से मिलना तो एक बहाना है। आप रोहित को मेरे से दूर करना चाहती हो, आप इनको अपने साथ इसलिए ले जा रही हो ताकि आप इनके साथ आराम से टाइम बिता सको। अरे तुम जब ले जाओ वो ठीक, और आज मैं ले जा रही हूँ तो अकेले में टाइम बिताना वगैरह वगैरह।
अरे अब बस करो तुम दोनों, जब देखो लड़ती रहती हो। क्यों रोहित, तूने ये दो दो बीवी लाकर अपनी जवानी संभाली और मेरा बुढ़ापा खत्म कर दिया।
काहे की जवानी माँ, देख तो रही हो मेरा हाल। इससे अच्छा था कि मैं कमा ही रहता। <laughs> अरे तुम दोनों को लड़ना ही है तो मैं इससे बढ़िया ऑफिस के लिए निकल जाता हूँ, संडे के एक्स्ट्रा पैसे भी मिल जाएंगे।
पति ऑफिस चला जाता है।
रिया की बच्ची, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ।
मैंने क्या किया? मैंने तो सिर्फ सच कहा, आप भी तो ऐसा ही करती हो। अरे अच्छा है ना, एक्स्ट्रा पैसे, एक्स्ट्रा शॉपिंग। <laughs> दोनों हंसते हुए वहां से निकल जाती हैं। ऐसे ही लड़ाई चलती रहती है और दोनों की लड़ाई के बीच पति पीसता रहता है। लेकिन एक दिन,
तुम दोनों के रोज रोज के झगड़े से परेशान हो गया हूँ। कभी कभी तो लगता है मैं ऑफिस से घर ही क्यों आता हूँ, ये झगड़े देखने के लिए।
आप मुझ पर क्यों चिल्ला रहे हैं? मुझ पर भी क्यों चिल्ला रहे हैं?
तो और क्या करूं, तुम दोनों ने पागल कर दिया है मुझे। कभी उसके पास कभी इसके पास। तुम दोनों आपस में मिलकर अपनी परेशानियां सुलझा क्यों नहीं लेती? मुझे बीच में घसीटना जरूरी है क्या?
लड़ाई भी तो तुम्हारे लिए हो रही है ना।
और भला कोई बीवी अपने पति को किसी दूसरी औरत के साथ देखने पर खुश रहेगी क्या? हम लोगों की क्या गलती है? अब दो शादी की है तो परिणाम तो भुगतना ही होगा ना।
आपने दूसरी औरत किसको बोला? दूसरी औरत मैं नहीं, आप हो।
अच्छा, मेरी शादी पहले हो गई थी, मेरे पति को तुमने फंसाया है।
हाँ हाँ, दूसरी शादी में दहेज और पैसा देखकर तुमने ही हाँ कहा था कि कर लो शादी। क्यों?
तब नहीं दूसरी तीसरी का ख्याल आया।
तुम दोनों फिर से शुरू हो गई। तुम दोनों खुद ही से तो शादी के लिए मानी थी ना, तो अब ये लड़ाई क्यों? शादी के वक्त तो खूब बोला था, अब करवा दीजिए शादी, हम दोनों सब संभाल लेंगे। तो अब क्या हो गया तुम दोनों को?
माँ, ये वक्त दोनों के साथ बहस करने का नहीं है। आप बस उपाय बताइए इस परेशानी का, नहीं तो मैं पागल हो जाऊंगा।
इसका तो बस एक ही उपाय है बेटा, वो है बंटवारा।
क्या मतलब?
तुम पंद्रह दिन अपनी एक पत्नी के साथ रहोगे और पंद्रह दिन दूसरे के साथ। बोलो मंजूर है तुम्हें? इन पंद्रह दिनों में एक पत्नी दूसरे की जिंदगी में बिल्कुल दखल नहीं देगी और दूसरी पहली की जिंदगी में।
हाँ माँ, मुझे मंजूर है।
और तुम दोनों को? अगर तुम दोनों को मंजूर ना हो तो हम ऐसा कर सकते हैं कि मेरा बेटा तुम दोनों में से किसी के भी साथ ना रहे।
अ, नहीं नहीं माँ जी, मुझे मंजूर है।
और रिया, तुम्हें?
मुझे भी मंजूर है। <laughs> ऐसे सास दोनों बहुओं में पति का बंटवारा कर देती है ताकि सभी शांति से रह सके।
देखने में सुंदर प्रदीप की आदतें कुछ ठीक नहीं थी।
अरे रिचा, वो बगल में कौन आया है यार? बड़ी ही सुंदर है।
हम्म, उसका पति भी अच्छा है। बोलो तो दोनों की बात चला दूं?
अरे यार, तुमको तो आदत है शक करने की। बस पूछा ही था कि अपनी बात आगे कर दी।
यार, किस बीवी को अच्छा लगेगा कि उसका पति किसी और की तारीफ करे?
अरे पर तुम्हारी भी तो करता हूं ना, उस दिन बोला तो था।
हाँ, चार बार जब सबने मेरी तारीफ की तब।
अरे सब कर तो रहे हैं ना।
हाँ, लेकिन मुझे सबके मुंह से नहीं, तुम्हारे मुंह से सुननी थी।
आ, अच्छा चलो कोई बात नहीं, मैं चलता हूँ।
प्रदीप ऑफिस चला जाता है, लेकिन रिया उसके कपड़े साफ कर रही होती है कि उसे प्रदीप की जेब से एक कागज मिलता है जिसमें एक ईमेल आईडी और पासवर्ड लिखा होता है। ये है तो इनके नाम की आईडी, लेकिन ये क्यों बनाएंगे? लॉगिन करके देखती हूँ। रिया जैसे ही मेल आईडी को लॉगिन करती है, सामने बहुत सी लड़कियों की चैट आ जाती है जिनसे प्रदीप बात किया करता था। ओह my God, office से लेट आते हैं कि समय नहीं है, काम ज्यादा है, अभी मजा चखाती हूँ। ये बोलकर रिचा खुद की भी एक फेक आईडी बनाती है और प्रदीप को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज देती है। प्रदीप का फोन बजता है।
क्या बात है, ये हुस्न परी ने तो खुद मुझे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी है।
हाय। इधर रिचा के फोन पर जैसे ही प्रदीप की हाय आती है, वो उसे कॉल कर देती है।
क्या कर रहे हो प्रदीप? जरा मेरी चाची की बहू का नंबर देना, तुम्हारे फोन पर ही सेव है।
अब अरे रीचा, मीटिंग चल रही है, बाद में बात करता हूँ।
फोन रखते ही प्रदीप रीचा की फेक आईडी पर लिखता है,
मैं सिंगल हूँ और आप?
रीचा को ये पढ़कर गुस्सा तो बहुत आता है, लेकिन वो सोच लेती है कि उसे अपने पति को सही राह दिखानी है। अच्छा सिंगल हो तब तो रात में बात करते हैं, क्योंकि मेरा पति है, अभी बात नहीं कर सकती।
ओह, तुम्हें देखकर लगता नहीं है कि तुम शादीशुदा हो।
<laughs> जैसे तुम्हारी फोटो देखकर नहीं लगता कि तुम सिंगल। प्रदीप को रीचा की बात अच्छी तो नहीं लगती, लेकिन करता भी क्या। अब खूबसूरत लड़की की तो गाली भी कॉम्प्लीमेंट ही थी। प्रदीप घर आता है और चेहरे को चमकाने में लग जाता है।
अरे रीचा, वो तुम्हारी एज डिफाइन वाली क्रीम दो ना। बहुत बूढ़ा लगता हूँ क्या? लोगों को लगता ही नहीं कि मैं सिंगल हूँ।
अरे तुम सिंगल हो भी कहाँ जो लोगों को लगेगा।
<laughs> अरे मैंने कौन सा मांग में सिंदूर भरा है या फिर गले में मंगलसूत्र?
हम्म, बस इसी का तो फायदा उठा लेते हैं मर्द और भोली भाली लड़कियों को फंसाते हैं।
भोली भाली। <laughs> अरे आजकल तो शादीशुदा औरतें सिंगल लड़कों को फंसा कर बात करती है।
अच्छा, तुम्हें कैसे पता?
अरे वो मैं मैं, मैं टीवी टीवी में देखता हूँ ना।
प्रदीप समझ नहीं पाता है। उसके लिए तो उसकी बीवी बेचारे घर देखने वाली घरेलू महिला है, जिसका ये ऑनलाइन से कोई लेना देना नहीं है।
अच्छा वो मुझे ना ऑफिस का काम है तो मैं आज दूसरे कमरे में सो जाऊंगा।
रीचा समझ जाती है कि ठरकी पति का कोई इलाज नहीं है। हाँ हाँ, क्यों नहीं, मैं भी आज अपनी लंदन वाली बहन से बात कर लूंगी, वहां तो सुबह हो जाती है ना। दोनों अलग अलग कमरों में अपने मोबाइल के साथ चले जाते हैं।
हाय, तुम ऑनलाइन कब आई?
वो पति दूसरे कमरे में सोते हैं ना।
अरे ठरकी होगा साला, नजर रखा करो, किसी दूसरी औरत से बात कर रहा होगा पक्का।
हम्म, हो सकता है, लेकिन कर भी क्या सकते हैं। बोल रहे थे कि ऑफिस का काम है।
<laughs> लगता है ये यूनिवर्सल बहाना है।
मतलब तुम तो सिंगल हो ना?
अरे हाँ, वो इसलिए कि मेरे हैं ना कुछ दोस्त शादीशुदा, वही बताते रहते हैं।
अच्छा, वैसे मेरी भी कुछ सहेलियां बताती हैं कि कुछ ठरकी लोग होते हैं जो शादीशुदा होकर भी सिंगल बताकर लड़कियों से बातें करते हैं।
अरे हटाओ ना, हम भी क्या बात कर रहे हैं। <laughs>
तभी रीचा प्रदीप को आवाज देती है, प्रदीप जरा यहाँ आना, मुझे नींद नहीं आ रही है। काम हो गया हो तो आ जाओ, वरना मैं भी उसी कमरे में आ रही हूँ।
अरे वो वो ना माँ बुला रही है, उनको रात में खांसने की बीमारी है ना, तो मैं जा रहा हूँ, कल बात करते हैं।
प्रदीप कमरे में आता है, जहां रीचा झूठ मूठ का खांसना शुरू कर देती है।
अरे ये क्या हो गया मेरी माँ?
खैर, अब तो दोनों की खूब बात होती। रीचा प्रदीप के मन की बात समझती तो कुछ परिवार के मूल्य भी उसे समझाती, लेकिन एक दिन।
मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ, अब तो मैं देखना चाहता हूँ कि तुम दिखने में कैसी लगती हो।
<laughs> अरे रहने दो, शौक लग जाएगा। <laughs>
हाँ तुम तो हो ही इतनी हॉट। <laughs> मजाक कर रहा हूँ, वैसे ये शब्द ना आजकल सुंदर लड़कियों के लिए इस्तेमाल होते हैं, वैसे मुझे अच्छा तो नहीं लगता।
अच्छी तो कई चीजें हैं जो नहीं लगती है, लेकिन क्या कर सकते हैं। ठीक है, मैं तुमसे मिलने आ जाऊंगी, बोलो कब आना है?
अरे मैं तो कहता हूँ आज ही शाम को मिल लो।
ओके, शाम को फिर पक्का।
आ, रीचा, आज शाम को मुझे लेट हो जाएगा, किसी दोस्त के घर पार्टी है।
अरे तो मैं भी चलती हूँ ना, बहुत दिन हो गई कोई पार्टी अटेंड नहीं की।
अरे यार, हर जगह जाने को तैयार हो जाती हो, लड़कों की पार्टी है।
देख लो, सही सही बता दो, लड़कों की पार्टी है या किसी लड़की से मिलने जा रहे हो?
अरे यार, तुम्हारे दिमाग में तो कीड़ा बसा है, बस शक शक शक। अरे अच्छा पति मिला है, ये नहीं कि उसकी पूजा करे, उसकी आरती करे। <laughs>
अब क्या होता है, शाम का वक्त तय जगह पर प्रदीप आ जाता है, लेकिन रीचा उसे कहीं नहीं दिखती।
अरे कहाँ रह गई?
तुम्हारे पीछे। प्रदीप जैसे ही पीछे देखता है, बीवी को देखकर हैरान रह जाता है।
त, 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 तो तुम?
हाँ मेरे सिंगल पति, अब घर चलो, वहां निकालती हूं मैं तुम्हारी सारी चैट। प्रदीप बेचारा, उसे क्या पता था जिस सुंदर लड़की का सपना लेकर वो वहां आया था वो इतनी जल्दी टूट जाएगा।
अरे तुमको कब से ऑनलाइन का चस्का लग गया? सिखाया किसने तुम्हें?
ऑनलाइन चैट मैंने ऑनलाइन ही सीखी है।
अरे मेरी अम्मा, ये तो बता दो कि जिस लड़की की फोटो तुमने लगाई है वो है कौन?
तभी वहां प्रदीप की मां आ जाती है।
बेटा, वो तस्वीर बहू ने मेरी जवानी की लगाई है। <laughs>